नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हैं कि SSC gd का एडमिट कार्ड किस तरह से डाउनलोड करें और कैसे स्टेटस पता करें कि एग्जाम डेट कब है और कहां पर है। तो दोस्तों SSC gd का सभी जोन का जो है एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है, सभी स्टेट का जो है एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। अब जो है आप अपने मोबाइल से ही अपना एडमिट कार्ड जो है बहुत ही आसानी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है और ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद में यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिल जाता है एडमिट कार्ड, तो आपको एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आप एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये अगला डिटेल कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सभी जोन का जो है एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं कोलकाता वेस्ट बंगाल, कर्नाटका बेंगलुरु, चेन्नई तमिलनाडु और असम, गुवाहाटी, मुंबई महाराष्ट्र और यहाँ पर चंडीगढ़, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, चंडीगढ़, न्यू दिल्ली, तो सभी जोन का जो है एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। जैसा दोस्तों अभी राजस्थान और नई दिल्ली वालों का जो है अभी एडमिट कार्ड नहीं निकल रहा है, कुछ जो है साइड में दिक्कत आ रही है। अगर आप न्यू दिल्ली से हैं तो आप एक दिन दो दिन बाद जो है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं जो है उत्तर प्रदेश और बिहार का एडमिट कार्ड चेक करके दिखा दे रहा हूं कि किस तरह से जो है SSC gd का एडमिट कार्ड निकाला जाता है। उत्तर प्रदेश बिहार का एडमिट कार्ड निकालने के लिए आपको यहां पर देखिए यूआरएल में जो है सेंट्रल रीजन लिखा होगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में ये कुछ इस तरह का प्रोसेस में थोड़ी देर लगेगा और उसके बाद में जो है ये वेबसाइट कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। तो आपको इस मैसेज को यहाँ से कट कर देना है और कट करने के बाद में सब में यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर ही कांस्टेबल SSC gd का एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए स्टेटस चेक करने के लिए बताया जा रहा है कि स्टेटस या download admit card for constable GD in central, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो ये अगला डिटेल कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ दिशा निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं, अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिएगा, नहीं तो आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए क्लिक here लिखा होगा, तो आपको क्लिक here पे क्लिक कर देना है। तो आप क्लिक here पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये अगला डिटेल कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। तो सबसे लास्ट में यहाँ पर देखिए प्रोसीड now लिखा होगा, तो आपको प्रोसीड now पे क्लिक कर देना है। तो आप प्रोसीड now पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये अगला डिटेल कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों SSC gd का एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए तीन तरीका यहाँ पर बताया गया है कि अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन आईडी है तो आप अपने रजिस्ट्रेशन आईडी से भी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अपना यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आईडी डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल कर देंगे और उसके बाद में अपना सिटी यहाँ से चूज कर लेंगे कि एग्जाम सिटी आप जो भी डाले थे आप उसको चूज कर लेंगे और उसके बाद में आपको वेरीफाई ह्यूमन को यहाँ पर प्लस करके या माइनस करके आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करें तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा या स्टेटस आपका चेक हो जाएगा। और दोस्तों दूसरा ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है रोल नंबर। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं है, आपके पास रोल नंबर है तो आप रोल नंबर से भी चेक कर सकते हैं। और दोस्तों अगर इन दोनों में से आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है तो आप यहाँ से अपने नाम से भी अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। आप यहाँ पर अपना नाम डालेंगे और उसके बाद में अपने पिताजी का नाम यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद में अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद में आप अपना एग्जाम सिटी यहाँ से चूज कर लेंगे और एग्जाम सिटी को चूज करने के बाद में आपको इस कैप्चा कोड को वेरीफाई कर लेना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर नाइन प्लस थ्री लिखा हुआ है तो आपको नाइन प्लस थ्री करके यहाँ पर प्लस प्लस कर लेना है और आप प्लस जैसे करेंगे यहाँ पर देखिए करेक्ट नंबर से होके आ जाएगा और उसके बाद में आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आप सर्च वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड जो है कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों आपकी पूरी डिटेल यहाँ पर शो होके आ जाएगा, आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपका एड्रेस यहाँ पर पूरा शो होके आ जाएगा और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका रोल नंबर भी यहाँ पर शो होके आ जाएगा और एग्जाम डेट भी यहाँ पर शो होके आ जाएगा कि किस तारीख को जो है आपका एग्जाम दे सकते हैं। यहाँ पर आपका एग्जाम डेट भी शो होके आ जाएगा और, और शिफ्ट भी यहाँ पर शो होके आ जाएगा कि किस शिफ्ट में आपका एग्जाम है और टाइम भी यहाँ पर शो होके आ जाएगा और सिटी ऑफ एग्जाम भी यहाँ पर शो होके आ जाएगा कि आपका एग्जाम किस सिटी में देना है। तो दोस्तों अगर आपका एडमिट कार्ड आ गया होगा डाउनलोड करने के लिए तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा click here to download admit card, और अगर नहीं आया होगा तो स्टेटस में आपका फॉर्म एक्सेप्टेड लिख के आएगा और उसके बाद में आपको यहाँ पर डेट दे दी जाएगी कि किस तारीख को आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा और किस तारीख को आपका पेपर होना है, एग्जाम होना है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देखिए एग्जाम डेट जो है एक फरवरी 2023 को दिया गया है और उसके बाद में डाउनलोड या print your admit card from अट्ठाईस जनवरी 2023 को आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपका डेट भी शो होके आ जाएगा किस तारीख से जो है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि 28 जनवरी 2023 को एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और 1 फरवरी 2023 को एग्जाम होना है। तो आप जो है अपना एडमिट कार्ड इसी तरह से जो है डाउनलोड कर लीजिएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोग इस वीडियो के माध्यम से समझ गए होंगे कि SSC GD का एडमिट कार्ड जो है किस तरह से डाउनलोड किया जाता है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।